नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का फिर से एक न्यू वीडियो में। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम pratishat का क्वेश्चन लिए हैं, pratishat का, जिसको इंग्लिश में कहते हैं percentage. और इस वीडियो को देखने के बाद pratishat के किसी भी क्वेश्चन को आप काफ़ी आसानी से और बिल्कुल ही चुटकियों में आंसर कर सकते हैं। तो ये वीडियो आपके लिए उतना ही इम्पोर्टेंट है जितना कि आपके लिए बोर्ड एग्जाम, समझ रहे हैं ना। इस क्वेश्चन को समझ लीजिए और इस टाइप के अनेकों क्वेश्चन, हजारों क्वेश्चन आप सॉल्व कर सकेंगे, क्योंकि इस वीडियो को आप शुरू से अंत तक देखेंगे। अब देखिए करना क्या है, सबसे पहला काम क्वेश्चन क्या है, आप देखिए रुपए का सिंबल है, यहाँ पर क्या है 1320 का 16% ये जो है pratishat का चिन्ह है, यानी 1320 का हमको 16% निकालना है कि कितना रुपए होगा 1320 रुपये का 16%। तो देखिए सबसे पहले हम pratishat को समझते हैं कि pratishat होता क्या है। दोस्तों ध्यान दीजिएगा, यहाँ पर मैंने लिखा है pratishat. देखिए इसका संधि विच्छेद करेंगे ना तो इसका संधि विच्छेद होता है प्रति प्लस सत, यानी प्रति और धन सत होता है इसका संधि विच्छेद। अब ये जो प्रति है ना, इसका मतलब होता है प्रत्येक। क्या होता है? प्रत्येक। और ये जो सत है ना, इसका मतलब होता है सौ। क्या होता है? सौ। अब देखिए pratishat का मतलब क्या हो गया कि प्रत्येक संख्या के साथ में सौ या फिर बाटा में सौ, यही होता है इस pratishat के चिन्ह का मतलब और इस pratishat लिखने का मतलब क्या होता है, प्रत्येक संख्या के साथ में सौ या प्रत्येक संख्या के बाटा में सौ। अब क्वेश्चन सॉल्व करते हैं, आपको समझ में आ जाएगा। जैसे कि यहाँ पर हमको निकालना है तेरह सौ बीस रुपये का सोलह परसेंट, तो हम क्या करेंगे, सबसे पहला जो तेरह सौ बीस है ना, इसको ज्यों का त्यों हम नीचे लिखेंगे तेरह सौ बीस। अब देखिए यहाँ पर है का, तो जहाँ भी मैथ में का का चिन्ह दिखे तो का का मतलब होता है गुना। क्या होता है? गुना। और देखिए सोलह प्रतिशत, तो इस सोलह को हमको ज्यों का त्यों यहाँ पर लिखना है। और इस pratishat का मतलब क्या होता है ना, अगर किसी भी संख्या के साथ pratishat का चिन्ह लगाए तो इसका मतलब होता है कि ये संख्या लिखिए और pratishat के चिन्ह के बदले इस संख्या के बाटा में यहाँ पर हमको सौ लगाना पड़ेगा। अब देखिए एक जीरो से एक जीरो कट गया, कट गया ना। अब क्या करेंगे, इन दोनों का मल्टीप्लाई करेंगे। मैंने आपको समझाया था कि अगर किसी संख्या के साथ pratishat का चिन्ह लगा है ना तो उसके बाटा में हम सौ लगाएंगे। क्यों? क्योंकि pratishat का मतलब होता है प्रत्येक संख्या के साथ में सौ या फिर बाटा में सौ। इसीलिए इस संख्या को मैंने लिखा और इसके साथ में यानी pratishat का चिन्ह अगर संख्या के साथ में लगा है तो इसके बाटा में सौ लगता है, समझ रहे हैं ना। अगर pratishat का चिन्ह साथ में रहेगा तो बाटा में सौ लगाएंगे, ये आपको ध्यान देना है।
अब देखिए मल्टीप्लाई करेंगे तो एक सौ बत्तीस का मल्टीप्लाई सोलह में कितना होगा, देखिए सोलह दूनी की बत्तीस का दो हारसिन तीन, सोलह तिया के अड़तालीस और तीन हारसिन है तो इक्यावन का एक हो जाएगा आपका, पाँच हारसिन हो जाएगा। फिर सोलह एकम सोलह और उसमें क्या करेंगे, पाँच हारसिन जोड़ेंगे तो आपका हो जाएगा ट्वेंटी वन यानी इक्कीस। बाटा में क्या है दस, तो बाटा में दस लिखेंगे। अब देखिए ध्यान दीजिएगा, अगर कोई भी संख्या है और उसमें दस हो, सौ हो, एक हज़ार हो, यानी एक पर जीरो दिया गया हो, यानी एक पर जीरो वाला संख्या से भाग करना हो तो उस कंडीशन में करते क्या हैं, वह वाला संख्या चुपके से लिख लेते हैं। क्या करेंगे, संख्या को लिख लेंगे ऊपर वाला को। अब देखिए नीचे में एक पर कितना जीरो है तो यही ना एक जीरो है, तो जब एक पर एक जीरो है, इस जीरो से हमको मतलब है, एक पर कितना जीरो है, एक जीरो, तो हम क्या करेंगे, ऊपर वाला संख्या है ना, इसमें दाहिनी तरफ से एक अंक छोड़ के यहाँ पर दशमलव लगा देंगे, यानी दो सौ ग्यारह पॉइंट दो रुपये। ये हो गया इस क्वेश्चन का फाइनल आंसर। क्या हो गया, दो सौ ग्यारह पॉइंट दो, यानी दो सौ ग्यारह रुपये और पॉइंट का राइट में जो होता है पैसा होता है, दो पैसा नहीं इसको बीस पैसा बोलेंगे, क्योंकि दशमलव के राइट में हम जीरो भी लगा सकते हैं, क्योंकि दशमलव के राइट में जीरो का वैल्यू कुछ नहीं होता है। यानी कहने का मतलब क्या है कि अगर तेरह सौ बीस रुपये है, इसका सोलह परसेंट आपको पता करना है तो आपका कितना हो जाएगा, दो सौ ग्यारह पॉइंट बीस, यानी दो सौ ग्यारह रुपये और बीस पैसे हो जाएंगे। और इसी तरीक़ा से आप इस टाइप के किसी भी क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं। तो चलिए अब सेकंड क्वेश्चन को देखते हैं। दोस्तों ये रहा हमारा सेकंड क्वेश्चन और मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और डेली यूज क्वेश्चन। इस क्वेश्चन को आप डेली यूज भी करते हैं, जब भी आपका एग्जाम्स होता है आप इसको अप्लाई करते हैं। जैसे कि क्वेश्चन में दिया गया है पाँच सौ बीस नंबर में तीन सौ, तो प्रतिशत बराबर वाट, यानी प्रतिशत का मान कितना होगा। अगर आपने कहीं भी किसी ट्यूशन में, किसी कोचिंग में, किसी स्कूल में पाँच सौ बीस नंबर और छः सौ नंबर यानी कितना ही नंबर एग्जाम दिया है, तो आपको पता है कि आप पाँच सौ नंबर का एग्ज़ाम दे रहे हैं तो उसमें से कुछ ही नंबर आ पाएगा। तो मान लीजिए पाँच सौ बीस नंबर का एग्ज़ाम दिया है और इसमें तीन सौ नंबर आपका आया है, तो कितना प्रतिशत नंबर आया है यही हमको निकालना है। तो काफ़ी आसान है, लिखेंगे यहाँ पर solution according to the question, question के अनुसार करना क्या है ध्यान दीजिएगा। सबसे पहला काम, जो नंबर आपका आया है ना उसको लिखेंगे। तो तीन सौ हमारा नंबर आया है तो इसको लिख लिया। अब इसमें गुना करना है सौ से, ध्यान दीजिएगा जो नंबर आया उसको लिखेंगे, गुना करेंगे सौ से और डिवाइड करेंगे टोटल नंबर, यानी जितना नंबर का आपका एग्जाम हुआ है ना उतना से। तो हमारा तो एग्जाम पाँच सौ बीस नंबर का हुआ था, तो हम यहाँ पर पाँच सौ बीस से डिवाइड कर देंगे।
अब देखिए एक जीरो से एक जीरो कटाएंगे, इन दोनों का मल्टीप्लाई करवाएंगे तो तीन सौ का गुना करेंगे दस में ना, तो ये जीरो इसमें लग जाएगा, यानी यहाँ पर हो जाएगा आपका तीन हज़ार और बाटा में क्या हो जाएगा यहाँ पर बावन हो जाएगा। अब तीन हज़ार में बावन से डिवाइड करेंगे तो दोस्तों जब तीन हज़ार में बावन से डिवाइड करेंगे ना तो आपका भागफल आएगा संतावन दशमलव छः नौ। भाग करके देख लीजिए इतना प्रतिशत आपका नंबर आया है और यही इस क्वेश्चन का फाइनल आंसर है, कितना संतावन दशमलव यहाँ पर छः नौ। और इसी तरीका से आप इस टाइप के किसी भी क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं। अगर फिर भी कोई डाउट्स है तो कमेंट बॉक्स खाली है, कमेंट कर दीजिए, मैं उसका संपूर्ण कमेंट का रिप्लाई देने का प्रयास करूंगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय, धन्यवाद।